बिन नहरता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा एक बार उस्पद रिष्टी बढ़ गए तो कुछ और नहीं भाएगा आपके नेत्रों को अरे ये मेग तो सुर्णेम हो रहे है अब प्रतीत होता है अब अलकापुरी समीब है तो ये है कुबेर देव जी की अलकापुरी रत्न जडिक सुवन्न नगरी तो और कहीं नहीं है आईए मेरे राज भवन में स्वागत है आपका जने गाजनन आपको इतना समय, कहां लग गया स्वामी? मैं महादेव और माता पारवर्दी को आमंत्रत करने कहलाश चला गया था तो कहां है वो वो कोयम तो नहीं आ सके इसलिए उन्होंने अपने पुत्र गजानन को हमारे भोज का आनन लेने के लिए भेजा है प्रेडाम आपका स्वागत है बालग गजानन आपका आपका रुप अपका आनन आपका आनन है इतना सारा भोजन भोजन की विवेस्था तो कुबेर देव जी ने बहुत की है भाती भाती के फल और मिश्ठान भी है आनन तो आएगा मेरा निमंत्रन स्विकार कर यहां आने के लिए आप सब का धन्यवार मैंने कहा था ना ऐसा भोज इसके पूर्व कभी नहीं वह आओगा देखिए उसका प्रमान देव राजिंद्र वैसे तो यह मेरा सिंगासन है किन्तु आज आप मेरे मुख्यातिती है इसलिए आप यहां स्थान ग्रहन कीजिए निवाद कुबेर देव मेरे प्रतिय आपका इस सम्मान आपकी उदार्ता का प्रतिक किन्तु आज गजानन जगत्मिता महादेव और माता पार्वती का प्रतिने दित्व कर रहे इसलिए इस सिहांसन पर उन्हें ही बैटना चाहिए उचित्य देव राज इंद्र तालक गजानन आएए मेरा सान गराण कीजिये आप सभी अपना स्थान ग्रहाण करें अपना स्थान ग्रहाण करें अपना स्थान ग्रहाण करें भोजन आरम करें रुखिये कुबिर्देजी हम भोजन नहीं करेंगे क्या बात है गजानन आप भोजन नहीं करेंगे देवराज भोग तो लगी है किन्तो मैंने ही अपने आपको रोग लिया कहीं भोजन कमना पड़ जाए ये क्या कह रहे हैं गजानन नेरे या भोजन कम पड़ जाए असंभा वही है नहीं कुबिर्देज जी मैं भोजन ना ही करूं तो उचेत है इतने लोगों के लिए ये भोजन तो परियाप्त नहीं और मैंने भोजन करना प्रारंब किया तो अवर्शिकम पड़ जाएगा बालक कजन और कुछ भी कहने के पूर्व एक बार अपनी दृष्टी अपनी चारों और घुमाकर तो देख लीजिए यहां किसी प्रकार की कोई भी कमी दिखाई देती है आपको अभी आप बालक है अधिक अनुबव नहीं है आपको मेरी नगरी में कमी जैसा कोई शब्ध है ही नहीं अच्छा यदि आपको विश्वास है तो उचे थी होगा वैसे मेरे अनुमान में तो यह भोजन अवश्य पर्याप नहीं रहेगा बालक गजानन आप उस नगरी में आये हैं जहां सब कुछ आवश्यक्ता से सरस्त्र गुणा दिक है आईए मेरे साथ मैं दिखाता हूं निश्चित रूप से गजानन अब कुछ न कुछ अवश्य करने वाले तिंद क्या क्या योजना हो सकती है उनके मस्तेश्च में देखिए मेरा भंडार जिसमें अंगिनत सैनिकों को भोज कराने के लिए पर्याप अन्य है यहां तो ये है इनका भंडार आईए मेरे साथ अब बोलिये बालक गजानन कहीं से भी अपरयाप दिखाई दे रहे मेरा धनकोष्च नहीं कुबेर जी अधिकता तो बाहर भीतर सभी और से फूट रही है आपके यहां किन्तो किन्तो क्या बालक गजानन मैं तो भोजन की बात कर रहा था मुझे लगा जितना भोजन आपने भोज के लिए तयार करवाया है वो कम पढ़ जाएगा आईए मेरे साथ बालक गजानन यह है हमारी रसोई घर सहस्त्र सैनेकों का भोजन एक साथ बनता है यहां तब तो और विलम नहीं करना चाहिए भूख लगी है मुझे आईए भोज आरंब कीजिए इन वंजनों का फलो और सब्जयों का अनन लीजिए ऐसा भोजन आपको स्वर्ग लोग में प्राप नहीं होगा अपको बेव देजी चाहते हैं तो उनकी इच्छ पूरी कर ही देता हूं अन्यपते त्राश नादेही अन्यवश्य सुष्मिना प्रपर्दतरम प्रपर्दतरम तनिश उर्जान देही सून जी आरम करें अनन्द आ गया अत्यांत स्वादिष्ट भोजन है लाइए और दीजिये हुँ हुँ कुबेर देव जी और भोजन चाहिए मुझे कुबेर देव जी मुझे और भोजन चाहिए हाँ और भोजन दीजिये मुझे हाँ हाँ और भोजन चाहिए मुझे हाँ रुक चाहिए धाल में भोजन डालने की आविशक्ता नहीं है जितना भोजन है मेरे सबक्ष प्रस्तुत कर दीजिये हाँ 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 मुझे कि अबदे कर दो कि प्रुण अल्ट मुझे कि दिए और भोजन चाहिए मुझे और भोजन लाइए शीक्र जाहिए और भोजन ले आईए और भोजन चाहिए मुझे शीक्रिकी चीए कुबेर देवची आपने सुना नहीं मुझे और भोजन चाहिए मेरी पत्नी कही है आपके लिए और भोजन आने के लिए अभी चाहिए मुझे इस एक शड़ भोजन आट यढ़ जन्सुन लाइए और भोजन आपके लिए जब़ पहाँ भोजन बतित लिए और भोजन लिए इस एगियाए नही और भोजन रिए पुरत उढ़ मुझे और भोजन चाहिए मेरा उदार अभी नहीं भरा है और भोजन चाहिए मुझे शीग्र जाये शीग्र लाइए और भोजन लाइए मेरे लिए शीग्र मुझे और भोजन चाहिए अभी मैंने कहा ना मुझे और भोजन चाहिए मैं तो बस कुबेर देव का अंकार भंगोंते देखना चाहता था मुझे क्या ग्याद था कि वो ऐसी समस्या में पढ़ जाएंगे कुबेर देश शीगर कुछ कीजी और भोजन का प्रबंद कीजी अन्यता अनर्थ हो जाएंगे प्लाव प्लावा झालर लग झालर माजडर लगारी करताव सब्सकार माजड़ बाइल और भोजन चाहिए मुझे, कहा है भोजन? अब तो आपने सारा अन्न भी खा लिया, अब और भोजन शेष नहीं है, भोजन समाप्त हो गया, तो और जो भी है, सभी खा जाओंगा मैं, आपका धनकोश अभी शेष है ना, नहीं, एह अपना धन नहीं को सकता, मैं अपना धन नहीं को सकता, कुवेर्देव? अपने कैसे रुकू इले, कैसे रुकू इले, और भूख लगी है मुझे, भोजन दीजिए! मुझे और भोजन नहीं देंगे, तो मैं आपको ही खा जाओंगा! यह क्या कह रहे है आप, गुरुवर्वर् गजनन से मुक्ती की उक्ती है, तेरी पार्वती की शक्ती? तो गुरुवर् इस शक्ती को मैं कैसे प्राफ्ट करूँगा? सुवेनी एक आसूरी कन्या है सुवेनी, किन्तु वो देवी पार्वती की बहुत बड़ी भक्त है, माता पार्वती की साधना कर सुवेनी, अखंड सौभाग्यवती होने का वर्दान प्राफ्ट करना चाती है और अब, शिग्र उसकी साधना सफल होने वाली है जैसे ही उसे माता का वर्दान प्राफ्ट हो, तुम उससे विवाह कर उसके पती बन जाओ माता से अखंड सो भाग्यवति का वर्दान प्राप्त करने का अर्थ है आयू समाप्त होने पर जब सुवेनी अपने प्राण त्याग्यगी तो उसका पती जीवित रहेगा और वो अपने भावी पती की सुरक्षा के लिए तब कर रही है और यदि तुम्हारा विवा उससे हो जाए तो माता पार्वति की शक्ती तुम्हारी सुरक्षा और सहायता करेगी तदबस्चात का जनन को पराजित करना अत्यंत सरल हो जाएगा मान गए गुरुवर, मान गए आपको आप समझ में है गुरुवर, यूई नहीं आप असुर गुरु की उपाधी पाए हैं क्या उपाए सुझाया है गुरुवर आपने? अद्बुत, अद्बुत, पुत्र से संकट तो उसकी माता से रख्षा कृतार्थ हुआ मैं आपका सुझा अपाकर गुरुवर आप अनुमाती दीजे देवराज, ये किस का डिनाई में आपने मुझे फसाद दिया है? महादेव के परिवार को बोट पे बुलाने का विचार आप ही ने दिया था ना? अब मैं क्या करू? ये तो अब मुझे ही खाने की बात कर रहे हैं मेरा ख़जाना तो ये पहले ही का चुके हैं टेवगर्ण, थन को छोड़िया और अपनी चान बचाई भागिये यहां से और भोजन चाहिए मुझे और भोजन, शीक्रुट देवगर्ण, देवगर्ण मेरी सहाइधा कीजिए सहाइधा कीजिए मेरी देवगर्ण मुझे और भोजन चाहिए अभी इसी क्षण भोजन दीजिए मुझे बड़ी कठनाई में पड़ गया हूँ क्या करना मुझे और भोजन चाहिए अभी इसी क्षण मुझे और भोजन चाहिए अभी इसी क्षण भी इसी क्षण भोजन चाहिए और भोजन चाहिए मुझे और भोजन चाहिए अभी इसी क्षण भोजन दीजिये मुझे अब सुरक्षित हुए कुमेर्देव, भागिया मासिव! इस तम तो मेरे उपर ही गिर रहा है कुछ और शेश नहीं तो मैं आपको ही अपना आहार बनाऊंगा यह कैसा अनिष्ट होने जा रहा? अनिष्ट हुए यह कुछ अनिष्ट है फपर्दों फाजिल हम उमादィ! भाजिय झांदियु अमादियु एमेरि अन्येथा, गजानन्द, आपको छोड़ेंगे नहीं, भागिए! मेरी भूख मिटाहिए, भोजन दीजिये मुझे! अन्येथा, सब कुछ नष्ट हो जाएगा मेरे उदर में समाकर! आगो! कुबेर जी, भोजन संपर्न किये बिना कहां जा रहे हैं, मैं तो अभी भी भूखा हूँ! अलका पूरी से बाहर निकलते ही, सुरक्षद हो जाऊँगा मैं! ऐसे भी गजानन का आकार इतना विशाल है, कि वो इतने तीवर वेक से मेरा पीचा नहीं कर सकेंगे! यह क्या यार? कुबेर देव जी भाग रहे हैं? कुबेर देव जी, आप कुछ से भाग नहीं सकते! मैंने चेताम नी दी थी आपको कुबेर देव जी, कि भोजन परियाप्त नहीं है! किन्तु आप खुरुश्वास था! सहस्त्रों सैनिकों को भोजन कराने हेतु भंदार था आपके बास! तो अब मिटाएए मेरी भूख! दीजिए मुझे भोजन! मैं यहीं जल में चिपा रहूँगा! यहां गजानन मुझे नहीं डून सकेंगे! खुछ समय में थक कर वो स्वयम क्यलाश लोट जाएंगे! काम निकलूगा यहां से? वो कैसी द्वाली है? वो कैसी दढ़ा? करा दिजे कंदाद्ट। मुझे जानन दीजी। मेरे लिए आपके पास और भोजन है। मेरे रस्मी में पके पकवाथ। मेरे भंढार का अन्द। मेरा दन कोच। तब कुछ तो आपके ओंदन में समाच चुपा है। अब और भोजन में का से ला हूं। कहां तहला हूँ? तब तो आप मेरा अहार बनने के लिए तयार हो चाहिए! क्योंकि मुझे तो और भोजन चाहिए! मेरी भूख अभी शांस नहीं हुए है! क्योंकि मुझे तो और भोजन चाहिए! क्योंकि मुझे तो चाहिए! Click the show links and enjoy watching the videos.